हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhar, welcome to my channel Knitting Lesson. देखिए, आज इस video में आपको V gale ki ghatai कैसे होती है ये बताऊंगी। जो सही तरीके से होती है उसको V gale ki ghatai होती कैसे है। देखिए, ये आगे का पल्ला है, फ्रंट पेज पल्ला है ये, और इसमें मैंने मुड्ढे की घटाई की है। पहले इसमें तीन दो एक की घटाई होती है, तो ये मैंने तीन इधर से पहले घटा लिए हैं और तीन इधर से घटा लिए हैं। अब आगे मैं आप में इसमें गले के कैसे सेट करना है वो आपको बताऊंगी। सबसे पहले आपने मेरे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइएगा ताकि जितने भी वीडियोज मैं अपलोड करूं वो आपको समय समय पर मिलते रहें, सबसे पहले आप उनका फायदा ले सकें। देखिए, ये इसमें मैंने जो डाले हैं एक सौ पांच फंदे डाले हैं। एक सौ पांच फंदे डालने के बाद फ्रेंड देखिए मैंने तीन यहाँ से घटाए हैं और तीन यहाँ से घटाए हैं। इसमें छह फंदे कम होने के बाद निन्यानवे फंदे बच गए हैं। तो निन्यानवे फंदे को हमने क्या करना है, V gale ki ghatai करने के लिए हमने उनको दो हिस्सों में बांट लेना, आधा आधा करके। अब देखिए, एक फंदा हमने जो V गले की फली बनानी होती है उसके लिए रखना होता है यहाँ पर, और बाकी के आधे आधे करने होते हैं। तो ये इधर भी मेरे उनचास फंदे मैंने इस सिलाई में कर लिए हैं और उनचास इसमें कर लिए हैं। एक फंदा हमें एक्स्ट्रा रखना होता है जो हमारे गले की V गले की बुनाई के लिए काम आता है, जिसकी हमारे बीच में फली बनती है। तो देखिए इसको घटाना कैसे है, इसको step by step मैं आपको बताऊंगी पूरा V गले को कैसे घटाना है। ये देखिए, ये पचास फंदे इधर हैं और उनचास फंदे इधर हैं, क्योंकि उनचास इधर के उनचास इधर के और एक फंदा हमारा गले के जो V गले की फली बनाने के काम आता है। तो इसमें हमने क्या करना होता है फ्रेंड्स, हमने जैसे ही आधे आधे इसमें फंदे बांट लिए हैं, उसके जस्ट हमने एक सिलाई इसको छोड़ दो और एक सिलाई एक्स्ट्रा ले लो या फिर इसी से बुन लो। थोड़ा बहुत तो इसमें इसी सिलाई से बन जाता है, जब ज्यादा दिक्कत आए तो दूसरी सिलाई ले लेते हैं। तो चलिए हम इसको बताते हैं। देखिए, इसको आधा करने के बाद एक फंदा हमने तुरंत यहाँ पर घटा देना है, दो का एक करके। ये मेरी उल्टी सिलाई है तो मैं इसका उल्टा ही बुन रही हूँ। चलिए मैं आपको इसको step by step आपको बताऊंगी कि V गले को घटाना कैसे है कि जिसकी शेप बिल्कुल एकदम दोनों तरफ से बराबर आए। ये सिलाई हमने ऐसे कंप्लीट कर लेनी है। और उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, इसको हमने क्या करना होता है, हर चौथी सिलाई में, हर चौथी सिलाई में हमने यहां से एक फंदा कम करना होता है और एक फंदा कम करते जाना है। और जितने फंदे जैसे हमने यहाँ पर ऊपर, ऊपर रखने होते हैं कंधे के फंदे, वो रखने रखने तक बाकी के सारे फंदे हमने एक एक करके कम कर देने हैं। हर चौथी सिलाई में एक फंदा कम होता है।
फ्रेंड्स, ऊपर कंधे के हमने कितने फंदे रखने हैं इसका हिसाब रखने के लिए आपको जो फंदे हमारे तीन का, जैसे हमने तीन तीन मुड्डे की कटाई कर दी है, उसके करने के बाद उसको तीन हिस्सों में बांट लीजिएगा। जैसे मेरे 99 फंदे थे तो 99 फंदों में से हमने इधर रखा, इधर इधर घटेंगे हमारे दो इधर से, तीन दो एक में, तो दो और एक तीन, तीन तीन और घट जाएंगे तो फिर से हमारे 93 फंदे रह जाएंगे टोटल घटने के बाद। तो 93 फंदे में से हम तीन हिस्से करेंगे तो हमारे 31 31 फंदे बीच में आते हैं। तो 31 31 फंदे के हिसाब से भी रख के आपको, यानी 30 फंदे आप मुड्ढे के रख लीजिएगा, ऊपर कंधे के जो होते हैं वो 30 फंदे रखने हैं और बाकी के जो 33 फंदे हमारे बचे वो हमारे उसमें से एक फंदा हमारा वी गली के जो ये फली का होता है वो हो गया और 32 फंदे बचे तो 16-16 फंदे हमारे इन दोनों हिस्सों में कम हो जाएंगे। और 16-16 फंदे घटाने के बाद अगर हमारा बच जाए तो वो हमने फिर से इसमें कम ऊपर बना लेना है, सीधा का सीधा। अगर हमारी ये लंबाई पूरी ना हो मुड्ढे की, हमारे गले की, तो हमने उसको सीधा बना लेना है। इसमें ऐसे ही हमने घटाना है। अब जैसे मैंने एक फंदा यहाँ पर कम कर दिया था, एक करने के बाद हमने अब यहाँ तीन सिलाई और बना के चौथी सिलाई पर फिर से यहाँ एक फंदा कम करना है और फिर से हमने चार सिलाई बना के फिर से एक फंदा यहाँ कम करना है। इस तरह से इसको बनाते हुए इसकी घटाई करनी है। चलिए इसको मैं आपको घटा के पूरा करके आपको दिखाती हूँ, फिर मैं आपको दूसरी साइड का करके दिखाऊंगी। चलिए इसको एक बार हम बुन लेते हैं पूरा का पूरा, क्योंकि देखिए हमने यहाँ से तीन फंदे घटाए हुए हैं और घटाने का तरीका भी मैं आपको इधर से बताऊं। उधर का तो हमने दो का एक कर दिया, जब मुड्ढे की कटाई करते हैं तो देखो हमने ऐसे करनी चाहिए। ये देखिए दो फंदे का एक करने के बाद इसको हमने वापस उल्टे हाथ की सिलाई पर चढ़ा लेना होता है और फिर से हमने दो फंदे का एक करके और जो भी हम इसमें डिजाइन डाल रहे हों उसको हम पूरा करते चले जाते हैं। तो चलिए मैं इसको आपको एक बार पूरा करके
देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने आपको बताया था कि दोनों ही दो हिस्से कर लेने चाहिए। जितने भी फंदे हमारे हों उसके दो हिस्से करने के बाद ये मैंने यहाँ से घटाना शुरू किया था और ये मेरा पल्ला यहाँ तक का पूरा हो गया है। देखिए ये इधर से तीन तीन की घटाई मैंने की पहले की थी, तीन दो एक की घटाई करने के बाद ये मुड्ढी घटाई होगी है। और ये गले की घटाई जब हम करेंगे तो देखिए जस्ट हमने एक फंदा यहाँ से घटाने के बाद तीन सिलाई के बाद चौथी सिलाई, हर चौथी सिलाई पे यहाँ एक एक फंदा आप इस तरह से इस तरफ से कम करते जाइएगा तो इसकी शेप बिल्कुल ऐसे बन जाएगी। तो इसमें जैसे हमने मुड्ढे ऊपर से कंधे के जो फंदे रखने होते हैं, मैंने इसमें थर्टी फंदे रखे हैं, तो इसमें मैंने सोलह फंदे यहाँ पर कम किए हैं, क्योंकि जब मैंने इसमें यहाँ लिए तो फोर्टी नाइन फंदे थे इस हिस्से पर यहाँ पर, तो फोर्टी नाइन फंदे हमने लिए थे तो दो फंदे ये एक बार हमने यहाँ मुड्ढे की कटाई की और एक फंदे की एक बार की, तो यानी टोटल फोर्टी सिक्स फंदे रह गए। फोर्टी सिक्स मैंने मैंने एक एक करके यहाँ पर सोलह फंदे घटा दिए और यहाँ मेरे तीस फंदे बच गए हैं।
ये वाला मेरा हिस्सा पूरा हो गया है V gale ki ghatai का। अब हमने दूसरी तरफ की घटाई करनी है। तो दूसरी तरफ की घटाई करने के लिए फ्रेंड्स हमने क्या करना है, अब जो हमने यहाँ तो 49 फंदे लिए थे, लेकिन इस पल्ले में मेरे 50 फंदे हैं। 50 फंदे में से एक फंदा ये वाला हमारा जो गले की हमने यहाँ पर फली बनानी है उसके लिए होता है। तो उस फंदे का हमने क्या करना होता है फ्रेंड्स, इसको पिन में उतार के बंद करके छोड़ देते हैं। देखिए ऐसे इसको ऐसे एक पिन में ले लीजिए, सेफ्टी पिन में छोटी में, और इसको ऐसे बंद करके इस फंदे, फंदे को छोड़ दीजिएगा। फिर यहाँ पर धागा बांध लीजिए जैसे मैंने बांधा हुआ है यहाँ पर। यहाँ पर धागा बांधने के बाद हमें तुरंत यहाँ से एक फंदा, जैसे यहाँ पर हमने कम किया था, एक फंदा हमने यहाँ पर कम करना है। जैसे ये मैं अभी आपको करके बता रही हूँ। देखिए जैसे ये फंदा हमने यहाँ पर एक फंदा कम किया और फिर से इसको ऐसे ही हमने रिपीट करना है जैसे इस वाले हिस्से को किया था। ये पूरा हमने ऐसे ही बुनना है। ये इधर से हमारी मुड्डे की कटाई होनी है क्योंकि तीन की कटाई हुई है, फिर दो की होएगी, फिर एक की होएगी। और यहाँ से हर चौथी सिलाई में एक फंदा घटाते हुए ये पल्ला हमने अपना पूरा करना है। यानी एक जैसे हमने इस सिलाई में घटाया तो तीन सिलाई हमने ऐसे ही बनानी है और चौथी सिलाई में फिर से घटाना है। जिस तरह से घटेगा मैं आपको अभी ये बना करके दिखाती हूँ कि इसको बनने के बाद इसकी पूरी सेफ कैसे आएगी। देखिए मैं अभी इसको आप
फ्रेंड्स देखिए ये हमारी V gale की जो कटाई है ये दोनों तरफ से पूरी हो गई है। देखिए सेम बिल्कुल दोनों एक तरफ से एक जैसी घटाई है, ये इधर की भी और इधर की भी, क्योंकि अगर जैसे हमने यहाँ से एक फंदा बीच में छोड़ के जस्ट एक फंदा इधर से घटा के एक फंदा इधर से घटाया है, एक बार ये हिस्सा बना लीजिए, एक बार ये हिस्सा बना लीजिए। हर चौथी सिलाई में एक एक फंदा कम करते हुए देखिए इसकी शेप बहुत अच्छी बनी हुई है। ये V gale की ऐसे घटाई की जाती है। देखिए इसको अगर आप ऐसे भी करो तो देखिए बिल्कुल बराबर आएगी ये वाली घटाई। अगर आपको देखिए मेरी ये V gale की जो घटाई का तरीका है ये आपको पसंद आया हो तो प्लीज मेरी वीडियो को, मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और Subscribe जरूर कीजिएगा, बेल आइकॉन जरूर दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियोज आप सबसे पहले देख सकें और आप उनमें से जो भी डिजाइन आपको अच्छा लगे वो आप देख सकें। Thank you.